Hello dear beautiful soul family, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सभी बहुत अच्छे हैं, खुश हैं, पॉजिटिव हैं एंड सबसे इम्पोर्टेंट कि आप सभी बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं। आज मैं एक बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही पावरफुल प्रेयर लेके आ गई हूँ जो archangel Michael के लिए स्पेशली है। आप अगर archangel Michael को invoke करना चाहते हैं और उनसे कोई विश मैनिफेस्ट करना चाहते हैं या उनसे कोई भी हेल्प लेना चाहते हैं तो इंस्टेंट आप कैसे इस प्रेयर को करके और archangel Michael की एनर्जी को उससे कनेक्ट कर सकते हैं और अपनी किसी भी प्रॉब्लम का सलूशन उनसे मांग सकते हैं, या फिर आप चाहे जैसे भी प्रॉब्लम में फंसे हुए हैं उनसे आप हेल्प ले सकते हैं। वो आपकी सबसे जल्दी हेल्प करते हैं। जितने भी आर्केंजल हैं उनमें सबसे जल्दी एक्शन लेने वाले यही आर्केंजल हैं और इन्हें सबसे ज़्यादा पावरफुल भी माना जाता है। वैसे तो सब के सब आर्केंजल एंजल पावरफुल हैं, बट इनको सबसे पहली प्रायोरिटी दी जाती है एंड इनको सभी लोग बहुत ज़्यादा मानते हैं। तो मैं आज बताने जा रही हूँ कि एक इनकी स्पेशल प्रेयर है जिसको करके आप इन्हें invoke कर सकते हैं, यानी बुला सकते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, वाइट कलर की एक कैंडल जला देनी है। किसी भी टाइम आप बुला सकते हो। कैंडल जलाने के बाद शांत से बैठ जाइए। बैठने के बाद आप archangel Michael को विजुलाइज़ कीजिए। विजुलाइज़ करते समय एक चीज़ का ध्यान रखिए, archangel Michael का फेस हर इमेज में एक जैसा नहीं दिखाता है, इसलिए आपको ज़्यादा आसानी होगी कि आप उनके फेस को विजुलाइज़ ना कीजिए, उनकी लाइट को विजुलाइज़ कीजिए कि उनके अंदर से नीले रंग की रोशनी निकलती है। जैसे इमेज में आपको दिख रहा होगा कि archangel Michael जो तलवार लिए रहते हैं उससे नीले कलर की लाइट निकल रही होती है और उसी लाइट से वो हमारी हर तरह से हेल्प कर पाते हैं। तो आप जब भी विजुलाइज़ कीजिए तो आंखें बंद करके सिर्फ यही सोचिए कि archangel Michael आपके पास आ रहे हैं, उनके तलवार से ब्लू कलर की लाइट निकल रही है और वो लाइट आपको छू रही है। आप उस लाइट में पूरी तरह से डूब चुके हो। अगर ऐसे विजुलाइज़ करके और तब आप ये स्पेशल प्रेयर पढ़ते हो जिसे मैं बताने वाली हूँ, तो डेफिनेटली आपकी सारी प्रॉब्लम ख़त्म और आपके सारे विश मैनिफेस्ट। तो स्टार्ट करते हैं उस प्रेयर को। तो जैसा कि मैंने बताया, कैंडल जलाने के बाद आप बैठ जाएंगे, लंबी गहरी सांस लेंगे, तीन से छः बार, ग्यारह बार भी ले सकते हैं। एंड उसके बाद आप archangel Michael को विजुलाइज़ करेंगे। अगर आप चाहें तो एक कांच के ग्लास में एक ग्लास पानी रख सकते हैं। याद रहे कि कम से कम आधे इंच के बराबर ग्लास खाली होना चाहिए, पूरा ऊपर तक पानी नहीं भरना है आपको, पानी रख लिया आपने, अब आप कैंडल जला के बैठ गए हो। उसके बाद आप एक मिनट तक archangel Michael को विजुलाइज़ करोगे, जैसे उन्होंने जो तलवार लिया हुआ है उसकी रोशनी निकल रही है और वो रोशनी आपकी तरफ बढ़ती जा रही है और आप उस रोशनी में पूरी तरह से डूब चुके हो। और जब आप फील करने लगो कि हाँ आप पॉजिटिव एनर्जी में आ चुके हो, तब आप बोलना शुरू करो, archangel Michael, हम आपकी शक्तिशाली नीली रोशनी का आह्वान करते हैं। हम archangel Michael से प्रार्थना करते हैं कि वो हमारे रिश्ते की, हमारे स्वास्थ्य की, हमारे व्यवसाय की, हमारी नौकरी की, हमारे धन की, हमारी संपत्ति की रक्षा करें। हम मांगते हैं कि हम प्रेम और उपचार के माध्यम बने। हम साहस, शक्ति और विश्वास के साथ इस पृथ्वी पर सर उठाकर चल सके। नीली चमकीली रोशनी तलवार की मेरे पास है, आपकी यही शक्ति मेरी आस है। नीली चमकीली रोशनी तलवार की मेरे पास है, आपकी यही शक्ति मेरी आस है। नीली चमकीली रोशनी तलवार की मेरे पास है, आपकी यही शक्ति मेरी आस है। Thank you, thank you, thank you archangel Michael. इसके बाद आपको क्या करना है, माइकल मैजिक बिगिन नाउ, इस मंत्र को चैंट करना है कम से कम 108 बार। आप चैंट करते जाएंगे, Michael magic begin now, Michael magic begin now, Michael magic begin now. ऐसा आप चैंट करेंगे 108 बार। अगर आप चाहेंगे और रिक्वेस्ट करेंगे तो मैं इसके ऊपर वीडियो डाल दूंगी, चैंट करके मैं खुद ही वीडियो डाल दूंगी ताकि आप लोगों को ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो और आप जब भी invoke करें तो मेरी वीडियो की वॉइस सुन के ही फील कर सकें। तो बताइएगा, मैं ज़रूर से वीडियो लेके आऊँगी। फ़िलहाल इतना करने के बाद, जैसे आपने प्रेयर पढ़ा, ग्रेटिट्यूड पे किया और उसके बाद माइकल मैजिक बिगिन नाउ करने के बाद 108 बार आपने कर लिया। अब आप महसूस कीजिए कि archangel Michael आपके पास हैं और बिल्कुल डरना नहीं है, क्योंकि जब ऐसा होता है तो आपको एक पॉजिटिव लाइट महसूस होती है। जब भी ऐसा हो, ज़रूरी नहीं है कि फर्स्ट डे ही हो जाए, सेकेंड डे ही हो जाए, किसी किसी के साथ ऐसा होता है कि एकदम शुरू करते ही फील हो जाए कि आपके पास archangel Michael हैं। किसी किसी के साथ ख़राब एनर्जी की वजह से थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन जिस दिन आपको ऐसा लगे, आपको हर दिन अपनी प्रॉब्लम शेयर करनी है उनसे। आपको जिस दिन ऐसा लगेगा ना कि आर्केंजल आपके पास हैं और आपकी प्रॉब्लम सुन रहे हैं, उसी दिन आपके प्रॉब्लम का सारा सलूशन मिल जाएगा, वो स्वयं ही कर देंगे।
तो आप अपनी प्रॉब्लम उनसे डिस्कस कीजिए कि archangel Michael मेरी ये प्रॉब्लम है और मैं आपकी हेल्प चाहती हूँ, आपको जो भी चाहिए वो मांग लीजिए। इसके बाद उनको फिर से थैंक यू बोलिए और उस पानी को हल्का सा वहाँ पे गिरा दीजिए। और अगर आप कैंडल छोटा लेते हैं तो ज़्यादा बेटर होगा, अगर आप छोटा लेते हैं तो जलते हुए छोड़ सकते हैं और ये सबसे अच्छा होता है। अगर बड़ा लेते हैं तो आप उसे बुझा सकते हैं और फिर से उसे यूज़ कर सकते हैं, बट ज़्यादा बेटर होगा कि छोटा-छोटा कैंडल आप लें और हर रोज़ एक कैंडल जलाएं। लगातार ये चीज़ आपको 21 दिन तक करनी है। अगर ये वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी है, पसंद आई है, तो कमेंट बॉक्स में archangel Michael को ग्रेटिट्यूड करना बिल्कुल भूलिएगा मत। Thank you, thank you, thank you archangel Michael. And मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी अपना बहुत सारा ध्यान रखिए, खुद से सेल्फ लव कीजिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, हेल्दी रहिए, पॉजिटिव रहिए। God bless you and thanks for watching. Love you all. Bye bye.